बहुत बहुत स्वागत jvd orbit में आपका। दोस्तों, उम्मीद है कि आप अच्छे से होंगे और हेल्दी होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस video को पूरा देखिए और हर एक पॉइंट को नोट कीजिए जो आपके ज़िंदगी में काम आने वाला है और जो आपका, आपके लाइफ को हेल्दी बनाएगा और आपको स्वस्थ रखेगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस video को कीप वॉचिंग और पसंद आता है तो इसको लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी करें। और आपसे एक बार रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आपने video की तरफ चलते हैं और बात करते हैं कि आज क्या महत्वपूर्ण जो है टिप्स और बातें बताने वाला हूँ जो कि हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, शहर की व्यस्त ज़िंदगी में कई बार जब भूख लगे तब ताज़ा भोजन बनाना संभव नहीं हो पाता है। ऐसा अक्सर वर्किंग लोगों के साथ होता है जो समय बचाने के लिए कई बार खाना बनाकर फ्रिज में स्टोर कर लेते हैं और फिर बचे हुए खाने को फ्रिज में से निकालकर भूख लगने पर खाते हैं, ताकि उनका जो है वो बचा हुआ खाना बर्बाद भी ना हो और समय से उनका जो है काम भी आ जाए। फ्रिज में रखा खाना ख़राब होने से तो बच सकता है, लेकिन क्या ये आपकी सेहत को भी ख़राब होने से बचा सकता है? ये एक सोचने की बात है। इस सवाल का जवाब पाने के लिए चलिए जानते हैं कि आखिर कितने दिनों तक या कितने घंटों तक फ्रिज में रखा खाना, फल, सब्ज़ी वगैरह जो है सुरक्षित रहेगा और फ्रेश रहेगा। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो है चावल। फ्रिज में पके हुए चावल को अगर हम रखते हैं तो ये दो दिन के भीतर ही इसको खा लेना चाहिए। फ्रिज में रखे चावलों का सेवन करने से पहले उन्हें कुछ देर कमरे के टेम्परेचर पर रख लें। उसके बाद चावलों को अच्छी तरह गर्म करने के बाद ही खाएं, नहीं तो फिर ये पेट दर्द का कारण बन सकता है। इसका आप ख़ास ख्याल रखें। अगर आप गेहूं की रोटी को फ्रिज में रख रख रहे हैं तो रोटी बनाने के 12 से 14 घंटे के अंदर ही उसे खा लेना बेहतर होता है। ऐसा ना करने पर उसकी पौष्टिकता जो है ख़त्म होने के साथ वो आपके लिए पेट दर्द का कारण भी बन सकती है। दोस्तों, इसी तरह से दाल अगर हम फ्रिज में स्टोर करते हैं, दाल जो बच गई है कि चलो अभी इस दाल को रखते हैं और बाद में खाएंगे, तो उससे ख़राब होने से बचाने के लिए फ्रिज में रखा हुआ दाल को जो है का सेवन करना है, दो दिन के अंदर उसको सेवन कर लेना है। दो दिन के बाद फ्रिज में रखी दाल का सेवन करना हानिकारक है, पेट में गैस पैदा होगा और एसिडिटी का कारण ये बन जाएगा और जिससे पेट में दर्द होगा। इसी तरह से कटे हुए फल अगर आप फ्रिज में स्टोर करते हैं तो कई बार कटे हुए फल बच जाते हैं। ऐसे में बाद में इनका उपयोग करने के लिए लोग उन्हें फ्रिज में रख देते हैं, लेकिन हर फल को खाने का एक निश्चित समय होता है, उसके बाद ये फल दूषित हो जाता है। दोस्तों, जैसे कटा हुआ पपीता, अगर आपने कटा हुआ पपीता फ्रिज में स्टोर किया है तो आपको छः घंटे के अंदर अंदर जो है उसको खा लेना है। चाकू लगने के आठ घंटे के बाद तक पपीता दूषित होना शुरू हो जाता है। इसे बारह घंटे बाद खाएंगे तो ये कटे कटते समय जितना गुणकारी था इस समय उतना ही हानिकारक हो जाता है। ये जान लें आप, बिल्कुल अपोजिट है। ये आपके शरीर के लिए धीमे जहर की तरह काम कर सकता है, इसलिए इसको छः घंटे के अंदर अंदर खा लेना है। इसी तरह से सेब और दूसरे फल हैं। सेब को यदि काटने के बाद ज़्यादा देर तक रखा जाए तो उसमें ऑक्सीडाइजेशन होने लगता है, इसे उसकी ऊपरी परत काली होने लगती है। हालांकि इसमें कोई ख़ास नुकसान नहीं है, लेकिन सेब को कटने के बाद चार घंटे के अंदर अंदर खा लेना है। और ये अच्छा होता है, ये बेस्ट है। वैसे किसी भी फल को अगर आपने काट दिया है तो उसे छः से आठ घंटे के बाद नहीं खाना चाहिए। लंबे समय तक फ्रिज में कैसे इसे फ्रेश बनाना है ये भी जान लीजिए। अक्सर लोग फ्रिज के एक ही सेल्फ में कच्ची सब्जियां के साथ उसी के बराबर में पका हुआ अनाज रख देते हैं। ऐसा करने से फ्रिज में बैक्टीरिया बढ़ने लगते हैं और खाना जल्दी ख़राब हो सकता है। अलग अलग शेल्फ में रखना है, ऐसा नहीं कि एक ही शेल्फ में फ्रूट्स भी है, वेजिटेबल्स भी है, फूड भी है, ऐसा नहीं करना, अलग अलग रखना है। इससे क्या हो कि अधिक समय तक जो है आपका फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और फूड जो है फ्रेश रहेगा। कच्चे और पके हुए खाने को जो है अलग शेल्फ में बर्तनों से ढक कर रखने की कोशिश कीजिए, जिससे बैक्टीरिया उसमें नहीं जाएगा और खाना जो है आपका लंबे समय तक फ्रेश रहेगा। बेहतर होगा कि आप पके हुए भोजन को स्टील के टिफ़िन में बंद करके रखें।
फ्रिज में फल और सब्ज़ी रखने का भी एक निश्चित समय होता है। इस समय अवधि के पूरा होने से पहले ही व्यक्ति को उसका सेवन कर लेना चाहिए, तभी उसमें मौजूद पोषक तत्व शरीर को मिल पाते हैं। माई फेयरलेस किचन के अनुसार फ्रिज में रखे फल और सब्ज़ी का सेवन इतने दिनों में कर लेना चाहिए। अब कितने दिनों में करना चाहिए ये आगे देखिए, इसको बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिए इसको। जैसे कि सेब, सेब को चार से छः हफ्ते के अंदर अंदर जो है खा लेना चाहिए। इसका जो है एक्सपायरी टाइम जो है छः हफ्ते तक इसका है। Cherry seven days, blueberry, raspberry, strawberry, blackberry तीन से छः हफ्ते तक, खट्टे फल एक से तीन हफ्ते तक, अंगूर जो है ग्रेप्स सेवन डेज, तरबूज बिना कटा हुआ दो हफ्ता और कटा हुआ दो से चार दिन, pineapple five to seven days, beans three to five days और कॉर्न एक से दो दिन में इसका सेवन कर लेना चाहिए। इसी तरह से खीरा है, चार से छः दिन इसको स्टोर कर सकते हैं। और फिर बैंगन फोर टू सेवन डेज़ और मशरूम तीन से सात दिन के यानी के अंदर जो है इसको यूज़ कर लेना चाहिए। ये कुछ इम्पोर्टेंट बातें थी जो आपको मैंने बताई। उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और ये काम की बातें लगी होंगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching. Bye bye.